S M news.
देश के प्रिय मतदाताओं, आज भारत के लिए एक अत्यंत महत्वपूर्ण और अनमोल क्षण है। मतदान के फर्स्ट फेज का दिन आने वाला है। लगभग साढ़े सोलह करोड़ वोटर्स विभिन्न राज्यों में लगभग 1.86 लाख मतदान केंद्रों पर मतदान करेंगे। इस मौके पर मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूं। चुनाव भारत के लोकतंत्र की गौरवशाली अभिव्यक्ति है। मतदान करने जैसा कुछ भी नहीं है। भारत निर्वाचन आयोग और इसके लाखों अधिकारियों ने आपके मतदान अनुभव को शांतिपूर्ण, सहज और सुखद बनाने के लिए पिछले दो वर्षों में बहुत कड़ी मेहनत की है। प्रत्येक मतदान केंद्र को ग्राउंड फ्लोर पर बनाया है। मतदान केंद्रों पर पीने के लिए पानी, शौचालय, shed, ramp, wheelchair, help desk और वॉलंटियर्स प्रोवाइड किए हैं। हमने आपके निवास पर मतदाता सूचना पर्चियां भी पहुंचाई हैं। कृपया वोट करने जरूर आएं, ये हमारा अनुरोध है, अपील है, आपसे विनती है। और आप पाएंगे कि हमारे चुनाव अधिकारी विनम्रतापूर्वक और बहुत शालीनता के साथ आपका इंतजार कर रहे होंगे। और वो वोटर्स जो जिनकी आयु पिचासी वर्ष या उससे अधिक है या जो पीडब्ल्यूडी मतदाता हैं, वो अपने घर से ही मतदान करने का विकल्प चुन सकते हैं। वो चाहें तो घर से ही वोट दे सकते हैं। यह सच है कि गर्मी का मौसम है, आपको और हमें पूरी सावधानी बरतनी चाहिए, लेकिन मैं जानता हूं कि भारतीय मतदाताओं का जज्बा गर्मी को भी मात दे देगा। हमारे महान लोकतंत्र में चुनाव आप सबका है, पसंद आपकी है। आप अपना संसद और चार राज्यों में लेजिस्लेटिव असेंबलीज के सदस्य चुन रहे हैं। आप अठारहवीं लोकसभा बना रहे हैं। आप सरकार तय करेंगे। आप यह सब अपने लिए, अपने परिवार और बच्चों के लिए, अपने गांव या कस्बे के लिए और निश्चित रूप से देश के लिए कर रहे हैं। मुझे यकीन है कि मतदान केंद्रों पर जाते समय जैसे ही आप वोटिंग मशीन में बटन दबाएंगे, आपको इस शक्ति और जिम्मेदारी दोनों का बराबर का एहसास होगा। इसके बारे में सोचिएगा जरूर। संविधान ने हर किसी को एक वोट की ताकत दी है। हमारे राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने कहा था, और मैं उन्हें कोट करना चाहता हूं, मैं लोकतंत्र को एक ऐसी चीज के रूप में समझता हूं जो कमजोर लोगों को भी मजबूत लोगों के समान अवसर देता है। और अपने एक वोट की इस ताकत को कभी कम मत आंकना। ऐसे कई उदाहरण हैं जब किसी महत्वपूर्ण मुकाबले में एक वोट से ही हार जीत हुई, सरकारें बनी और गिरी।
और हमने इन चुनावों को चुनाव का पर्व, देश का गर्व कहा है। हमें लोकतंत्र के प्रति अपना कर्तव्य निभाना चाहिए। साथियों, मैं आपसे अपील करता हूं कि आप अपने घरों से बाहर आएं और मतदान करें। अपने परिवार और दोस्तों को भी वोट देने के लिए प्रेरित करें। आसपास के सभी लोगों को भी प्रेरित करें। हमारे एम्बेसडर्स और इन्फ्लुएंसर्स बने। मैं युवाओं से भी आह्वान करता हूं कि चुनाव में अपनी भागीदारी सुनिश्चित करें, अपने को गौरवान्वित महसूस करें। इसी के साथ धन्यवाद।